नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिकू पाल और आप देख रहे हैं सेवेंथ फेज मिकू पाल। प्रदेश के जितने भी सीटेट बीटेट साथी हैं, सभी को मेरा नमस्कार, आभार, अभिनंदन। साथियों 24 के बाद कभी भी मुख्यमंत्री जी की तरफ से बैठक किया जा सकता है शिक्षक वर्ग की समस्या को लेकर के, और इन्हीं चीज़ों को लेकर के जैसे प्राइमरी की जो समस्या है उनमें से बिहार प्रारंभिक युवा शिक्षक संघ की तरफ से मैं या दीपांकर जी या भाई अनीश नितेश जी इसमें से कोई ज़रूर वहाँ जाएंगे और अपनी समस्याओं की बात रखेंगे। हमें लगता है कि हम पूरी टीम के साथ हम लोग जाएंगे और वहाँ पर हमारी जो समस्या है हम लोग अपनी समस्या रखेंगे कि प्राइमरी में कम से कम दस लाख फॉर्म गिरा है, साथ ही साथ बाहरी का इसमें मौका दे दिया गया है और ये भी नहीं बताया गया है कि बाहरी लोग दस परसेंट पे अ, मतलब दवा करेंगे या फिर फिफ्टी परसेंट पे। तो कहीं ना कहीं बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारे उलझन हैं और इन्हीं चीज़ों को लेकर के ऊपर से और भी अ, अपनी समस्याएं हैं जो मतलब आप लोगों से राय सलाह विचार लिया जाएगा। आप कमेंट में अपना राय विचार दे सकते हैं कि ये ये चीज़ों की समस्या है, सबको नोट करके और एक समस्या के थ्रू हम लोग लेकर के जाएंगे, उनको ये चीज़ बात रखेंगे। अब आप लोगों से मैं ये भी बता दूं कि जहां पर बैठक होगी उसमें प्राइमरी, सेकेंडरी और अपर सेकेंडरी सभी लोगों का बैठक होगा और तमाम शिक्षक दल के नेता भी होंगे, जिसमें अपनी अपनी समस्याओं से माननीय मुख्यमंत्री जी को अवगत कराएंगे। अब जिनको जितनी बड़ी समस्या है, जैसे नियोजित शिक्षकों की समस्या है कि वो लोग चाह रहे हैं कि बगैर एग्जाम को उनको राज्यकर्मी के दर्जा मिले, और उनका मान ये है कि हमें अनुभव के आधार पर अ, मौका मिलने चाहिए, वरीयता होना चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने दस साल या आठ साल या पाँच सालों से बिहार में शिक्षक बने हुए हैं और हमारी मतलब अब नहीं मतलब इस कदर होनी चाहिए कि हम फिर एक एग्ज़ाम दें। और सच्चाई ये भी है, आप अस्सी हज़ार सीट दिए हैं, चार लाख नियोजित शिक्षक की संख्या है, हम लोगों ने दस लाख फॉर्म भरा है, तो कुल मिला करके अ, बहुत दिक्कत है। और अभी तक तो मतलब दस लाख नहीं गया है, लेकिन जो डेट है उस डेट में दस लाख प्राइमरी में केवल क्रॉस जाएगा, क्योंकि बाईस तक का डेट दिया गया है। तो बहुत सारी समस्या है और सबसे ज़्यादा दिक्कत केवल प्राइमरी का है, यानी कह सकते हैं कि आप लोग ये रायता बन चुका है। और इसी को इसी को मतलब जो समस्या है दूर करने के लिए अपनी हम लोग बात रखेंगे, कुछ इस पर विचार विमर्श किया जाए माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ से, और बाहरी वाले को केवल दस परसेंट मौका दिया जाए। और भी कथाकथित बात है, लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों का भी जो कुछ समस्या होगा कमेंट बॉक्स में अपना समस्या ज़रूर दें। चौबीस के बाद में कभी भी बैठक होगी और हम लोग अपनी बात को वहाँ पर जा कर के रखेंगे, और हमारी बात जो है वो एक बिंदु पर नहीं होगी, विभिन्न बिंदु पर होगी। लेकिन सबसे ज़्यादा प्राइमरी का जो जैसे कि मान करके चलिए कि उनको बाहरी वाले को मौका दे दिया गया है, डोमिसाइल के साथ छेड़छाड़ किया गया है, उस पर वार्ता किया जाएगा कि सर ये कदाचित गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। चलिए, तो आप अपने कमेंट में अपनी समस्याओं लिखेंगे। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, आभार, अभिनंदन।